भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी कि ISRO ने 22 सितंबर को चंद्रमा की सतह पर लगातार 14 दिनों की ठंडी रात बिताने वाले Vikram और Pragyan को पुनर्जीवित करने का प्रयास किया। हालाँकि, अभी तक ISRO को इसमें सफलता नहीं मिली है। अंतरिक्ष अनुप्रयोग केंद्र के निदेशक नीलेश एम देसाई का कहना है कि यह एक ऑटोमेटिक प्रक्रिया है। इसे पृथ्वी से दूर से शुरू नहीं किया जा सकता है। उन्होंने बताया कि सौर ऊर्जा से चलने वाले lander और rover के रिचार्ज होने के बाद ही सिग्नल मिलने की उम्मीद है। आपको बता दें कि जिस हिस्से में चंद्रयान ने लैंडिंग की थी, वहाँ 22 सितंबर को सूर्योदय हुआ है। चंद्रमा से अभी तक कोई पॉजिटिव संकेत नहीं मिला है, जिससे ISRO वैज्ञानिकों को निष्क्रिय अंतरिक्ष यान के साथ संपर्क स्थापित करने के अपने प्रयासों को तेज करना पड़ा है। देसाई ने ISRO की प्रतिबद्धता की पुष्टि करते हुए कहा, ISRO के ट्वीट से स्पष्ट है कि lander और rover के साथ संपर्क स्थापित करने का प्रयास किया जा रहा है। ये ऑटोमेटिक रूप से पुनर्जीवित होगा और सिग्नल भेजेगा। अब तक कोई सिग्नल नहीं आया है। आपको बता दें कि lander और rover दोनों को क्रमश चार और दो सितंबर को sleep mode में रखा गया था। देसाई ने कहा कि 22 सितंबर को चंद्रमा पर सुबह होने के साथ ही सिग्नल प्राप्त करने की संभावना बढ़ गई है। उन्होंने इसकी आधी आधी संभावना बताई है। उन्होंने ये भी कहा है कि अगर कनेक्शन स्थापित नहीं होता है तो भी कोई बात नहीं, मिशन पहले ही अपना काम कर चुका है। यदि lander और rover फिर से उठते हैं को चंद्रमा की सतह पर और प्रयोग किए जाएँगे। ISRO के पूर्व वैज्ञानिक माइलस्वामी अन्नादुराई ने इसके व्यापक परीक्षण का हवाला देते हुए Pragyan rover के बारे में आशा व्यक्त की है। उन्होंने कहा, मैं Pragyan के बारे में काफी आशान्वित हूं क्योंकि इसका परीक्षण किया जा चुका है, लेकिन lander के लिए इंतजार करेंगे। आपको बता दें कि Chandrayaan-3 मिशन का Vikram lander अंतरिक्ष में 40 दिनों की यात्रा के बाद 23 अगस्त को अज्ञात चंद्र दक्षिणी ध्रुव पर जब उतरा तो ऐसा करने वाला भारत पहला देश बन गया।